हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ की हिंदी की बुक shitij से चैप्टर नंबर थर्टीन, Manviya Karuna की दिव्य चमक। इसके लेखक हैं सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी। वो कहते हैं संस्मरण स्मृतियों से बना है। संस्मरण मीन्स यानी यादों के आधार पर किसी भी वस्तु, किसी भी घटना, किसी भी व्यक्ति के बारे में लिखना संस्मरण कहलाता है। तो वो कहते हैं संस्मरण यादों से बनता है और यादों की विश्वसनीयता यानी भरोसा उसे महत्वपूर्ण बनाती है। फादर कामिल बुल्के पर लिखा सर्वेश्वर का ये संस्मरण इसी कसौटी पर खरा उतरता है। फादर बुल्के अपने आप को भारतीय कहते थे। उनका जन्म बेल्जियम यूरोप के रेम्स चैपल शहर में हुआ था, जो गिरजों, पादरियों, धर्मगुरुओं और संतों की भूमि कही जाती है। लेकिन उन्होंने भारत को अपनी कर्मभूमि बनाया। फादर बुल्के एक सन्यासी थे, लेकिन पारंपरिक अर्थ में नहीं। सर्वेश्वर का फादर बुल्के से अंतरंग यानी घनिष्ठ संबंध था, जिसकी झलक हमें इस संस्मरण में मिलती है। लेखक का मानना है कि जब तक राम कथा है, इस विदेशी भारतीय साधु फादर बुल्के को याद किया जाएगा तथा उन्हें हिंदी भाषा और बोलियों के लिए अगाध प्रेम का उदाहरण माना जाएगा, क्योंकि फादर बुल्के हिंदी से बहुत प्रेम करते थे। तो चलिए अब चैप्टर को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं लेखक ने क्या लिखा है। लेखक कहते हैं फादर को जहरबाद से नहीं मरना चाहिए। जहरबाद यानी गैंग्रीन, एक कष्टदायक फोड़ा। लेखक कहते हैं कि फादर को जहरबाद से नहीं मरना चाहिए था। उनकी रगों में तो दूसरों के लिए सिर्फ मिठास से भरे अमृत के अलावा और कुछ नहीं था। उसके लिए इस जहर का विधान क्यों हो, यानी कि उनके लिए ये गैंग्रीन जो है जहरबाद है, उसका नियम क्यों हो। ये सवाल किस ईश्वर से पूछे। प्रभु की आस्था ही जिसका अस्तित्व था, यानी कि जो फादर बुल्के थे उनकी आस्था किसमें थी, प्रभु में थी। लेखक आगे कहते हैं वह देह की इस यातना की परीक्षा उम्र की आखिरी देहरी पर क्यों दें, यानी कि उन्हें ये यातना, ये कष्ट कहाँ हो रही थी, उम्र के आखिरी पड़ाव में, यानी कि वो जब बूढ़े हो गए थे। आगे वो कहते हैं एक लंबी पादरी के सफ़ेद चोगे से ढकी आकृति। इसका मतलब ये कि जो फादर बुल्के थे वो लंबे थे और जो पादरी सफ़ेद चोगा पहनते थे वो पहने हुए रहते थे। उनका रंग गोरा था, उनकी दाढ़ी भूरी थी जिनमें सफ़ेद झाई थी और उनकी नीली आंखें थी। बाहें खोल गले लगाने को वो आतुर रहते थे। लेखक आगे कहते हैं इतनी ममता, इतना अपनापन इस साधु में अपने हर एक प्रियजन के लिए उमड़ता रहता था।
मैं पैंतीस साल से, यानी कि लेखक पैंतीस साल से इसके गवाह थे, तब भी जब वो इलाहाबाद में थे। इलाहाबाद को आज प्रयागराज के नाम से जाना जाता है, और तब भी जब वो दिल्ली आते थे। आज उन बाहों का दबाव मैं अपनी छाती पर महसूस करता हूँ। फादर को याद करना एक उदास शांत संगीत को सुनने जैसा है। उनको देखना करुणा यानी दया भाव के ठंडे जल में स्नान करने जैसा था और उनसे बात करना कर्म के संकल्प से भरना था। लेखक कहते हैं, मुझे परिमल के वे दिन याद आते हैं। परिमल एक ग्रुप जिसमें गोष्ठियों पर चर्चाएं बहस होती थी, तो उन्हें परिमल कहा जाता था, उस ग्रुप को परिमल कहा जाता था। तो लेखक कहते हैं कि मुझे परिमल के वे दिन याद आते हैं जब हम सब एक परिवार की तरह रिश्ते में बंधे थे, जिसके बड़े फादर बुल्के थे। हमारे हंसी मजाक में वो शामिल रहते थे, हमारी गोष्ठियों में वो गंभीर बहस करते थे, हमारी रचनाओं पर बेबाक राय देते थे और सुझाव देते थे, और हमारे घरों के किसी भी उत्सव और संस्कार में वो बड़े भाई की तरह होते थे और पुरोहित के जैसे हमें अपने आशीषों से यानी अपने आशीर्वादों से भर देते थे। मुझे अपना बच्चा यानी लेखक को वो अपना बच्चा समझते थे और फादर का यानी कि फादर बुल्के का लेखक के मुंह में पहली बार अन्न डालना लेखक को याद आता है और नीली आंखों की चमक में तैरता वात्सल्य भी, जैसे किसी ऊंचाई पर देवदारू की छाया में खड़े हों। लेखक कहते हैं कि कहाँ से शुरू करें, उनके बारे में मैं कहाँ से बताऊं। वो कहते हैं कि इलाहाबाद की सड़कों पर फादर की साइकिल चलती दिख रही है। वो हमारे पास आकर रुकती है, मुस्कुराते हुए उतरते हैं और कहते हैं, देखिए देखिए, मैंने उसे पढ़ लिया है और मैं कहना चाहता हूँ। इसी तरह से वो कहते थे। उनको क्रोध में कभी नहीं देखा, उनको गुस्से में कभी नहीं देखा, आवेश में ज़रूर देखा है और ममता तथा प्यार में लबालब छलकता महसूस किया है। अक्सर उन्हें देखकर यानी फादर बुल्के को देखकर लगता कि बेल्जियम में इंजीनियरिंग के अंतिम वर्ष में पहुंचकर उनके मन में सन्यासी बनने की इच्छा कैसे जाग गई। लेखक क्या कहते हैं कि बेल्जियम में जब वो रहते थे तो वो इंजीनियरिंग के अंतिम साल में थे और उस अंतिम साल में पहुंच करके ही उन्हें सन्यासी बनने की इच्छा जागी, उन्हें पादरी बनने की इच्छा जागी, जबकि घर भरा पूरा था, दो भाई थे, एक बहन थी, माँ पिता सभी थे। लेखक उनसे कहते हैं कि आपको देश की याद आती है? इस पर फादर बुल्के कहते हैं, मेरा देश तो अब भारत है। लेखक फिर सवाल करते हैं, मैं जन्मभूमि की पूछ रहा हूँ। फादर बुल्के कहते हैं, हाँ आती है, बहुत सुंदर है मेरी जन्मभूमि रैम्स चैपल। लेखक फिर आगे पूछते हैं, घर में किसी की याद? वो कहते हैं, माँ की याद आती है, बहुत याद आती है।
फिर अक्सर माँ के स्मृति में डूब जाते देखा है, यानी माँ की यादों में वो डूब जाते थे। उनकी माँ की चिट्ठियाँ अक्सर उनके पास आती थी और उनके एक मित्र थे डॉक्टर रघुवंश, जिन्हें वो अपनी माँ की चिट्ठियाँ दिखाते थे। पिता और भाइयों के लिए बहुत लगाव मन में नहीं था। पिता व्यवसायी थे, यानी कि बिजनेसमैन थे। एक भाई वहीं पादरी हो गया है, एक भाई काम करता है, उसका परिवार है। यानी कि फादर बुल्के के जो दो भाई थे उनमें से एक भाई वहीं पर जहाँ पर वो रहते थे बेल्जियम में, वहीं पर पादरी बन गए थे और दूसरा जो भाई था उनका अपना परिवार था। बहन सख्त और ज़िद्दी थी, बहुत देर से उसने शादी की, यानी उनकी बहन की शादी बहुत देर से हुई। फादर को एक आध बार उसकी शादी की चिंता व्यक्त करते उन दिनों देखा था। भारत में बस जाने के बाद सिर्फ दो या तीन बार वो अपने परिवार से मिलने भारत से बेल्जियम गए थे। फादर बुल्के कहते हैं, लेकिन मैं तो संन्यासी हूँ। इस पर लेखक पूछते हैं, आप सब छोड़कर क्यों चले आए? फादर बुल्के कहते हैं, प्रभु की इच्छा थी। वो बालकों की सी सरलता से मुस्कुरा कर कहते। वो कहते कि माँ ने बचपन में ही ये घोषित कर दिया था, कह दिया था कि लड़का हाथ से गया। और सचमुच इंजीनियरिंग के अंतिम वर्ष की पढ़ाई छोड़ फादर बुल्के संन्यासी होने जब धर्मगुरु के पास गए और कहा कि मैं सन्यास लेना चाहता हूँ तथा एक शर्त रखी। संन्यास लेते समय संन्यास चाहता, अगर चाहता तो वो शर्त रख सकता है, राइट। तो उन्होंने क्या शर्त रखी कि मैं भारत जाऊंगा। लेखक पूछते हैं, भारत जाने की बात क्यों उठी? फादर बुल्के कहते हैं, नहीं जानता, बस मन में ये था। उनकी शर्त मान ली गई और वो भारत आ गए। पहले जीसेट संघ में दो साल पादरियों के बीच धर्माचार की पढ़ाई की। जीसेट संघ यानी कि क्रिश्चियन का संघ है, जहाँ पर पढ़ाई होती है और धर्म के आचरण और प्रचार के बारे में जाना जाता है। तो वहाँ उन्होंने दो साल पादरियों के बीच धर्माचार की पढ़ाई की, फिर नौ से दस साल दार्जिलिंग में पढ़ते रहे। हालांकि वो इंजीनियरिंग कर रहे थे, इंजीनियरिंग के लास्ट ईयर में थे, लेकिन जब वो भारत आए तो वो नौ से दस साल दार्जिलिंग में पढ़ते रहे। दोबारा से वो शुरू से पढ़ने लगे। कलकत्ता यानी कोलकाता से बीए किया और फिर इलाहाबाद से एमए किया। उन दिनों डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा हिंदी विभाग के अध्यक्ष थे। शोध प्रबंध प्रयाग विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग में रहकर उन्होंने 1950 में पूरा किया था शोध अपना, और उन्होंने वहाँ लिखा था राम कथा उत्पत्ति और विकास। परिमल में उसके अध्याय पढ़े गए थे, यानी राम कथा जो उन्होंने लिखी थी उनकी अध्याय पढ़े गए थे परिमल में। फादर ने मातरलिंग के प्रसिद्ध नाटक ब्लू बर्ड का रूपांतर भी किया है नील पंछी के नाम से, यानी ब्लू बर्ड जो इंग्लिश में थी उसको उन्होंने नील पंछी यानी हिंदी में लिखा था।
बाद में वो सेंट जेवियर्स कॉलेज रांची में हिंदी तथा संस्कृत विभाग के विभागाध्यक्ष हो गए और यहीं उन्होंने अपना प्रसिद्ध अंग्रेजी हिंदी कोश डिक्शनरी तैयार किया और बाइबिल का अनुवाद भी उन्होंने किया और वहीं बीमार पड़ गए। पटना आए, दिल्ली आए और चले गए। सैंतालीस वर्ष देश में रहकर और तिहत्तर वर्ष की ज़िंदगी जीकर। फादर बुल्के संकल्प से संन्यासी थे। कभी कभी लगता है वो मन से संन्यासी नहीं थे, ये लेखक को लग रहा था। रिश्त, क्योंकि वो रिश्ता बनाते थे तो तोड़ते नहीं थे। दसियों साल बाद मिलने के बाद भी उसकी महक, उसकी गंध महसूस होती थी, उस रिश्तों की महस महक महसूस होती थी। जब वह जब भी दिल्ली आते ज़रूर मिलते, चाहे खोज कर समय निकाल कर गर्मी सर्दी बरसात झेल कर मिलते, चाहे दो मिनट के लिए मिलते, लेकिन मिलते ज़रूर थे। ये कौन संन्यासी करता है? उनकी चिंता हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में देखने की थी। वो चाहते थे कि हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में देखें। वो हर प्लेटफॉर्म से, हर मंच से इसकी तकलीफ़ बयान करते और हिंदी को राष्ट्रभाषा क्यों चुनना चाहिए इस पर तर्क भी देते थे। बस इसी एक सवाल पर उन्हें झुंझलाते देखा है और हिंदी वालों द्वारा ही हिंदी की उपेक्षा पर दुख करते उन्हें पाया है। यानी कि जो हिंदी भाषी थे और वो हिंदी की ही उपेक्षा करते थे, इस पर वो दुख जताया करते थे। क्यों? क्योंकि वो हिंदी से अगाध प्रेम करते थे। घर परिवार के बारे में, निजी दुख तकलीफ़ के बारे में वो हमेशा पूछते रहते थे। उनका पूछना स्वभाव था और बड़े से बड़े दुख में उनके मुख से सांत्वना के जादू भरे दो शब्द सुनना एक ऐसी रोशनी से भर देता था जो किसी गहरी तपस्या से जन्मती है। यानी कि किसी के दुख में वो बहुत सांत्वना देते थे और जिससे कि आ, सभी को आ, बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलती थी और उनके शब्द एक जादू के जैसे होते थे। वो कहते हर मौत दिखाती है जीवन को नहीं राह। इस पर मुझ लेखक कहते हैं कि ये जब बात वो बोलते तो मुझे अपनी पत्नी और पुत्र की मृत्यु याद आ रही है और फादर के इन शब्दों से शांति भी मिल रही है। लेखक कहते हैं आज वो नहीं है, दिल्ली में बीमार रहे और पता नहीं चला। बाहें खोलकर इस बार उन्होंने गले नहीं लगाया। जब देखा तब वे बाहें दोनों हाथों की सूजी उंगलियों को उलझाए ताबूत में जिसमें पर पड़ी थी, यानी कि ताब फादर बुल्के अब नहीं थे। जो शांति बरसती थी वो चेहरे पर थी थी, यानी फादर बुल्के के चेहरे पर हमेशा शांति थी और अभी भी वो शांति थी उनके चेहरे पर। तरलता जम गई थी। वो 18 अगस्त उन्नीस सौ बिरासी की सुबह 10 बजे का समय था। दिल्ली में कश्मीरी गेट के निकलसन कब्रगाह में उनका ताबूत एक छोटी सी नीली गाड़ी में से उतारा गया। कुछ पादरी थे, रघुवंश जी का बेटा जो उनके मित्र का बेटा था और उनके परिजन राजेश्वर सिंह उसे उतार रहे थे। फिर उसे उठाकर एक लंबे संकरी उदास पेड़ों की घनी छांव वाली सड़क से कब्रगाह के आखिरी छोर तक ले गए।
उनके ताबूत को ले जाया गया, जहां धरती की गोद में सुलाने के लिए कब्र अवाक मुंह खोले लेटी थी, यानी पहले से ही कब्र बना दी गई थी। ऊपर करील की घनी छां थी और चारों ओर कब्रें और तेज धूप के वृत्त थे। जैनेन्द्र कुमार, विजयेंद्र स्नातक, अजित कुमार, डॉक्टर निर्मला जैन और मसीही समुदाय के लोग, पादरीगण उनके बीच में गैरिक वसन पहने। इलाहाबाद के प्रसिद्ध विज्ञान शिक्षक डॉक्टर सत्यप्रकाश और डॉक्टर रघुवंश भी, जो अकेले उस संकरी सड़क की ठंडी उदासी में बहुत पहले से खामोश दुख की किसी अपरिचित आहट से दबे हुए थे, सिमट आए थे। कब्र के चारों तरफ, यानी कि फादर बुल्के के चारों तरफ उनके जितने भी दोस्त थे, जितने भी जान पहचान के थे, वो सभी जमा हो गए थे, यानी सभी वहाँ पर आ गए थे। फादर की देह पहले कब्र के ऊपर लिटाई गई। मसीही विधि से अंतिम संस्कार शुरू हुआ, यानी जिस तरह से क्रिश्चियन का अपना एक विधि होता है उनके अनुसार अंतिम संस्कार शुरू हुआ रांची के फादर पास्कल तोयना के द्वारा। उन्होंने हिंदी में मसीही विधि से प्रार्थना की, दुआ की। फिर सेंट जेवियर्स के रेक्टर फादर पास्कल ने उनके जीवन और कर्म पर श्रद्धांजलि अर्पित किया और कहा, फादर बुल्के धरती में जा रहे हैं, इस धरती से ऐसे रत्न और पैदा हों। डॉक्टर सत्यप्रकाश ने भी अपनी श्रद्धांजलि में उनके अनुकरणीय जीवन को नमन किया, यानी कि डॉक्टर सत्यप्रकाश ने भी उन्हें श्रद्धांजलि दी। फिर उनकी देह कब्र में उतार दी गई। लेखक कहते हैं, मैं नहीं जानता इस सन्यासी ने कभी सोचा था या नहीं कि उसकी मृत्यु पर कोई रोएगा, लेकिन उस क्षण, उस पल रोने वालों की कमी नहीं थी। नम आँखों को गिनना स्याही फैलाना है, यानी कि वो कहते हैं कि बहुत सारे लोग रो रहे थे। इस तरह हमारे बीच से वो चला गया, जो हम में से सबसे अधिक छायादार फल फूल गंध से भरा और सबसे अलग सबका होकर सबसे ऊंचाई पर मानवीय करुणा की दिव्य चमक में लहलहाता खड़ा था। यानी लेखक के अनुसार वो सबसे अलग थे और सबके थे वो, और उनके अंदर जो दया भाव की प्रेरणा थी वो चारों तरफ लहलहा रही थी। लेखक कहते हैं कि जिसकी स्मृति यानी जिसकी याद हम सब के मन में, जो उनके निकट थे, जो उनके करीब थे, किसी यज्ञ की पवित्र आग की आँच की तरह आजीवन बनी रहेगी। मैं उस पवित्र ज्योति की याद में श्रद्धान्त हूँ। आई होप आपको ये संस्मरण समझ में आई होगी। समझ में आई है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ। Thank you.